दोस्तों फाइनली हीरो गलेमर अपने आइकोनिक डिजाइन के साथ लॉंच हो गिया है ये अपडेट जो है मैंने आपको प्रिवियस वीडियो में ही दे दिया था लेकिन इस वीडियो में आपको उससे भी बड़ा गुड नियूस देने वाला हूँ जो कि अब ये बाइक जो है डिलर्शिप पे भी एवेलेबल हो रहा है आप जो है भी स्क्रीन पर फोटो देख रहे हैं हिरो जो है इस बाइक को अभी डिलर्शिप पे भी भेज रहा है लेकिन इस बाइक को हिरो ने अभी तक ओफिसियली लॉंच नहीं किया है और official launch का date भी अभी तक सामने ही नहीं आया है लेकिन काफी जल्द ये bike जो है hero launch करने वाला है officially और दोस्तों काफी लोग जो है ये भी comment कर रहे थे कि आप जो है fake news दे रहे हैं, glamour जो है ये design के साथ launch नहीं हुआ है आप पुराना ओला photo लगा कर video बना रहे हैं, आप गलत information दे रहे हैं तो ऐसा नहीं है दोस्तों मैं आप लोगों को गलत information नहीं देता हूँ मैं आपको एकदम correct information देता हूँ तो इस वीडियो में जोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कि इस bike का on road price कितना होने वाला है क्याकर new features आपको मिलेगा complete जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ तो अगर आप वीडियो है 2030 में iconic design के साथ इस glamour को purchase करना चाहते हैं तो आप हमारे इस वीडियो के end तक जरूर देख लें और चैनल पर फर्स टाइम है तो चैनल को subscribe करके डेल आइकन को press कर लें चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले जो है इसमें आपको मैं new features बता देता हूँ कि क्या कि आपको new features अब आपको मिलने वाला है इस bike में आप जो है आपको fully digital meter console मिल जाएगा with bluetooth connectivity जो की काफी must होने वाला है आपको जो है पैसन extract में जो meter console मिलता है same meter console जो है आपको इस bike में मिलने वाला है अब जो है इस bike में आपको call alert SMS alert miss call alert का पता चल जाएगा real time mileage को देख सकते हैं service reminder का light मिल जाएगा low fuel indication का light मिल जाएगा काफी informative meter console रहने वाला है USB charging port भी जो है आपको आप इसमें company provide कर रही है आप जो है emergency में अपने mobile को इसमें charge भी कर सकते हैं new alloy wheel आपको company provide कर रही है आप जो है अभी screen पर देख लेए new alloy wheel आपको इसमें company provide कर रही है ये alloy wheel जो है आपको अभी currently जो glamour extract आता है उसमें आपको जो है सेम alloy wheel मिलता है तो आपको सेम alloy wheel जो है company इसमें provide कर रही है और tail lamp का आप लोग design अभी तो इसमें फोटो में clear नहीं हो रहा है लेकिन tail lamp भी आपको जो है glamour extract वाला ही इसमें company प्रोवाइड करेगी जो कि काफी सांदार लगने वाला है आप अभी जो है screen में tail lamp का design देख लें यह जो है आपको अभी glamour extract का में photo दिखा रहा हूँ तो glamour extract में जो आपको tail lamp मिलता है same tail lamp आपको glamour में भी मिलने वाला है अब यह bike जो है E20 compliant engine के साथ आ गया है इस bike में आपको E20 का support मिल जाएगा जिसमें कि आप 20% ethanol वाले petrol को भी डलवा सकते हैं इस bike का engine अब जो है BS6 phase 2 update के साथ आया है तो और भी जादा refined हो चुका है इस bike में आपको 124.7 CC का engine मिलेगा जो की power generate करेगा 10.84 PS के approach में torque जो है 10.6 Nm generate करेगा काफी बहतरीन आपको इसमें performance मिल जाएगा initial pickup काफी अच्छा मिलने वाला है 5-speed का gearbox आपको इसमें setup मिलेगा तो आप जो है top end का performance भी इस bike से काफी बहतरीन निकाल सकते हैं आप इस bike के mileage की अगर बात करें तो इस bike में आप जो है 60 से 65 का mileage निकाल पाएगे जो की आपके riding stand पे depend करेगा आप जो है bike को किस तरह से चलाते हैं इस तरह से maintain करते हैं यह जो है totally आप पर depend करता है इस bike में आपको जो है आप मैं features बता देता हूँ कि और भी आपको क्या के features मिल जाएगा इस bike में जो है आपको side stand engine cutoff sensor मिलने वाला है combi braking system मिलने वाला है front profile से आप जो है आप बाइक का loop देख ले तो front profile में जो है company ने changes नहीं किया है front में आपको halogen light का setup मिल रहा है indicator भी जो है आपको halogen में company provide कर रही है और जो है इसका आप लोग look front से देख लें similar आपको look मिलता है वो भी तरह का changes company इसमें नहीं की है और आप जो है यहाँ पर देख लें आपको front में telescopic suspension मिल जाता है front में जो है आपको इसमें disc brake का भी option मिल जाएगा इस bike में जो है आपको दो variant का option मिलेगा आप इसमें drum brake वाले variant को भी purchase कर सकते हैं और disc brake वाले variant को भी purchase कर सकते हैं अगर आप जो है इसके drum brake वाले variant को purchase करते हैं तो उसका on road price जो है 97,000 से लेकर एक लाग के बीच में रहने वाला है और अगर आप जो है इसके disc brake वाले variant को purchase करते हैं तो एक लाग 2,000 से लेकर एक लाग 5,000 के बीच में रहने वाला है जो की price वगरे जो है काफी अच्छा रखा गया है बाइक का अगर आप जो है इसी price point में देखते हैं तो honda के पास जो है sign 125 है जिसका की look काफी बहतर है और लोग जो है उसको लेना भी पसंद करते हैं iconic design के साथ वो बाइक आता है लेकिन hero ने जो है इस glamour को काफी time पहले जो है discontinue कर दिया था और new shape में जो है glamour को launch किया था जिसका की design लोगों को पसंद नहीं आया और वो जो है compete नहीं कर पाता था sign 125 से लेकिन ये glamour जो है sign 125 से definitely compete करेगा और लोगों को काफी अच्छा लगता है इस बाइक का iconic design hero ने कुई दिन पहले जो है passion plus को भी launch किया जिसका की sale काफी boost कर गया passion plus का जो old design था लोगों को अच्छा लगता था और जो new facelift जो है company ने launch किया था लोगों को अच्छा नहीं लगा इसके वज़े से उस bike का भी sale कम हो गया था new model जब उसका launch company ने किया iconic design के साथ तो लोगों को अच्छा लग गया इस वज़े से company जो है glamour का भी iconic design को फिर से launch कर रही है तो दोस्तों अगर आप भी जो है 2003 में 125 CC segment में new bike को purchase करना चाते थे और glamour की और जाना चाते थे तो आप जो है इस bike के लिए कुछ वेट कर सकते हैं यह जो है dealership पे पहुंच चुका है और काफी जल जो है hero इसका official launch event भी करने वाला है और आप जो है इस bike को काफी जल खरिज भी सकते हैं तो यह वीडियो आपको कैसा लगा आप लोग comment में जरूर बता है bike आप लोग को कैसा लग रहा एक बर comment करके जरूर बता है वीडियो अच्छ लगए तो वीडियो को like करें चैनल पे अगर नहीं है तो चैनल को subscribe करके bell icon को press कर लें और अगर आपके friends और family में इस बाइक को कोई पर्चेस करना चाहता था तो उनके साथ आप इस वीडियो को सेर जरूर कर दे मिलता हूं आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू सो मच